हेलो दोस्तों, रेकपीडिया पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों 2021 और 2022 में पिछले महीने तक जो भी नए दिवस शुरू किए गए हैं, चाहे वो उज्ज्वला दिवस हो, पराक्रम दिवस हो, मैत्री दिवस हो, ओंके बबुआ दिवस हो, अलग अलग राज्य सरकारों द्वारा भी नए नए दिवस घोषित किए गए हैं। दोस्तों इन सभी दिवसों के बारे में आज हम लोग विस्तार पूर्वक पढ़ने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों पहला दिवस है हमारा यहाँ पे उज्ज्वला दिवस 1 मई 2022। दोस्तों ये प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो शुरू की गई थी बीपीएल परिवारों को मुफ्त गैस कनेक्शन देने के लिए, फोटो में जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इसका दोस्तों नारा क्या था? स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन। ठीक है दोस्तों, बीपीएल परिवारों को मुफ्त गैस कनेक्शन देने के लिए। और ये शुरुआत कहाँ से हुआ था ये योजना? 1 मई 2016 को यूपी के बलिया जिला से, यूपी के बलिया से। दोस्तों अभी पिछले ही साल प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2.0 भी शुरू किया गया है महोबा से। ये कहाँ है? ये भी दोस्तों यूपी में ही है। ये दोस्तों शुरू किया गया है 10 अगस्त 2021 को, और दोस्तों 1 मई 2016 को ये योजना शुरू की गई थी। इसलिए उज्ज्वला दिवस इसी के सक्सेसफुल के रूप में दोस्तों, सफलता के रूप में मनाया जा रहा है 1 मई 2022 से, इस साल से। दोस्तों ये पेट्रोलियम, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था। इसके मंत्री दोस्तों हैं हरदीप सिंह पुरी। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, जिसके मंत्री कौन है? हरदीप सिंह पुरी। और दोस्तों राज मंत्री, इस मंत्रालय के जो राज मंत्री हैं रामेश्वर तेली, रामेश्वर तेली। दोस्तों इन्हीं की अध्यक्षता में जो है अभी जो पिछले साल प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना हुआ है दोस्तों, इन्हीं की अध्यक्षता में असम के डिब्रूगढ़ में, डिब्रूगढ़ ट्रेन भी चलती है दोस्तों, असम के डिब्रूगढ़ में दोस्तों इन्हीं की अध्यक्षता में कार्यक्रम भी आयोजित किया गया था। और उज्ज्वला दिवस जो कार्यक्रम 2022 वाला हुआ है इन्हीं के अध्यक्षता में। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है हमारा राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर 2022। दोस्तों इसकी घोषणा भूपेंद्र यादव जो कि पर्यावरण मंत्री है, केंद्रीय पर्यावरण मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव। ठीक है, भूपेंद्र यादव जी के द्वारा किया गया है दोस्तों राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस 5 अक्टूबर। दोस्तों जो बैठक हुई थी राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड की, राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड की अस्थायी कमेटी की जो बैठक हुई थी, स्टैंडिंग कमेटी, 67वीं बैठक थी दोस्तों ये, उसी में 5 अक्टूबर को नेशनल डॉल्फिन डे हर साल मनाने की घोषणा भूपेंद्र यादव जी के द्वारा की गई है दोस्तों। और एक चीज़ याद रखिएगा, 5 अक्टूबर 2016 को ही राष्ट्रीय जलीय जीव, राष्ट्रीय जलीय जीव भी घोषणा की गई थी डॉल्फिन को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मैत्री दिवस। दोस्तों मैत्री दिवस 6 दिसंबर 2021। दोस्तों इसकी दोस्तों इसमें अठारह देशों ने मैत्री दिवस, भारत और बांग्लादेश दोस्तों, भारत और बांग्लादेश, ठीक है, भारत और बांग्लादेश ने अभी दोस्तों मैत्री दिवस मनाया है दोस्तों। 1971 में 6 दिसंबर को ही, 1971 में 6 दिसंबर को ही भारत ने मान्यता दी थी बांग्लादेश को, जिसमें दोस्तों पाकिस्तान के तिरानवे तिरानवे हज़ार सैनिक सरेंडर किए हुए थे भारत के पास। और दोस्तों इसमें मुक्ति वाहिनी की जीत हुई थी, मुक्ति वाहिनी जिसके उस समय के नेता कौन थे? शेख मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान जो दोस्तों वहाँ के पहले पीएम भी बने थे, उस समय के पहले पीएम, ठीक है। और इन्हीं की बेटी दोस्तों अभी इन्हीं की जो बेटी है शेख हसीना, जो आप फोटो में भी देख रहे हैं, शेख हसीना, ये अभी पीएम है, ये अभी पीएम है, ठीक है दोस्तों। आठ देशों में समारोह का नेतृत्व भारत ने किया था, बाकी ठीक है। उनतीस सितंबर 2021 को दोस्तों दोनों देशों ने घोषणा किया था। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। पचास साल दोस्तों हो गए इस हिसाब से देखिएगा तो उन्नीस सौ इकहत्तर और दो हज़ार इक्कीस में कितने साल हो गए? पचास साल। पचास साल पे दोस्तों मैत्री दिवस का आयोजन हुआ था। चलिए समानता दिवस चौदह अप्रैल 2022। दोस्तों इसकी बात की जाए तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती जो कि चौदह अप्रैल को मनाई जाती है, उस दिन दोस्तों तमिलनाडु सरकार किसके द्वारा? तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा समानता दिवस को मनाने की घोषणा की गई है। तमिल में दोस्तों इसे कहा जाता है समाथुवा नाल, समाथुवा नाल मनाने की घोषणा कहाँ की गई है? तमिलनाडु में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 2022 में यह पहली बार मनाया गया। दोस्तों तमिलनाडु के द्वारा ही सामाजिक न्याय दिवस 2022 में ही, 2021 में किया गया था, 17 सितंबर 2021 को। किसके द्वारा? तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा। तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा ही पेरियार जी की जयंती दोस्तों, पेरियार रामास्वामी पेरियार, पूरा नाम था इनका ईवी रामास्वामी पेरियार।
इनकी जयंती दोस्तों, इन्हीं के जयंती पर जो है सामाजिक न्याय दिवस की भी घोषणा की गई है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं किसके द्वारा, तमिलनाडु राज्य सरकार के द्वारा। मुख्यमंत्री कौन है वहाँ के, एम के स्टालिन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस 18 दिसंबर 2022। ऐसे दोस्तों यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा भी 18 दिसंबर को ही अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाया जाता है, लेकिन तमिलनाडु, तमिलनाडु राज्य सरकार द्वारा भी इसे राज्य स्तर पर अब मनाने की घोषणा की गई है, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, तमिलनाडु दिवस 18 जुलाई 2022। दोस्तों ये पहले 18 जुलाई को नहीं मनाई जाती थी, इसलिए अभी चर्चा में है। तमिलनाडु दिवस पहले 1 नवंबर को मनाया जाता था, लेकिन अब जो सीएम है यहाँ के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन, इस पर काफ़ी विरोध भी हुआ था वहाँ पे विपक्षी दलों का। एम के स्टालिन है दोस्तों। और राज्यपाल की बात की जाए, राज्यपाल दोस्तों एन रवि हैं। और दोस्तों राजधानी तो आप लोग जानते ही होंगे, तो चेन्नई है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 16 जनवरी 2022, 2022 में पहली बार मनाया गया राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 16 जनवरी 2022। चलिए दोस्तों इसमें दोस्तों ज़्यादा कुछ जानना नहीं है, इसमें सिर्फ जानने के लिए बस यही है। पिछले बार इसी दिन दोस्तों राष्ट्रीय स्टार्ट स्टार्टअप पुरस्कार भी बांटा गया था 2021 में। घोषणा दोस्तों इसकी पीएम मोदी द्वारा की गई है, बाकी इसमें कुछ विशेष नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पराक्रम दिवस, पराक्रम दिवस 23 जनवरी 2022। दोस्तों नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर, जो आज़ाद हिंद फौज के आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक भी थे, उन्हीं की जयंती पर क्या मनाया जाएगा? पराक्रम दिवस। हर साल दोस्तों अब 26 जनवरी के कार्यक्रम जो हो गए वो दोस्तों अब 23 जनवरी से शुरुआत होंगे। वो क्या होगा? 23 जनवरी से शुरुआत होगा और इसमें सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में शामिल किया गया है और यह भी मनाया जाएगा। और दोस्तों पश्चिम बंगाल में दोस्तों इस जिस समय पराक्रम दिवस पूरे देश में मनाया जा रहा था, पश्चिम बंगाल में दोस्तों इसे देश नायक दिवस, देश नायक दिवस मनाने की घोषणा ममता बनर्जी द्वारा दोस्तों की गई। ठीक है दोस्तों, अगर बात की जाए दोस्तों सुभाष चंद्र बोस की, तो इनका जन्म दोस्तों 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे को हुआ था। कहाँ? कटक, उड़ीसा में पड़ता है दोस्तों, कटक उड़ीसा में। ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तों इस हिसाब से आप देखेंगे तो 125वीं जयंती 2022 में कितनी जयंती हो गई? 125वीं। 25, 50, 75 दोस्तों, 100, सवा सौ, ये सब दोस्तों इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट है हमारा जनजातीय गौरव दिवस। जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर 2021। चलिए दोस्तों, भगवान बिरसा मुंडा जयंती के अवसर पर दोस्तों ये आयोजित किया गया था 2021 में पहली बार। दोस्तों बिरसा मुंडा कौन थे? तो आदिवासी नेता थे, ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ काफ़ी इनका योगदान था आदिवासियों को एकजुट करने में। दोस्तों इन्होंने अंधविश्वास को मिटाया था। इनका जन्म दोस्तों 15 नवंबर 1875 झारखंड के शायद उलीहात गांव नाम है दोस्तों, शायद वहीं हुआ था। और दोस्तों इन्हें धरती का पिता, झारखंड में हुआ था जन्म, इन्हें धरती का पिता कहा जाता था, कहा जाता भी है धरती आबा, जिसे आदिवासी लोग क्या कहते हैं, धरती आबा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। वीर बाल दिवस 26 दिसंबर 2021। चलिए दोस्तों इसकी बात करें दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह जो सिखों के दसवें गुरु थे, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह दोस्तों, उन्हीं के जो पुत्र थे साहिबजादा जोरावर सिंह और साहिबजादा फतेह सिंह। दोस्तों इन्हीं दोनों को दोस्तों जब औरंगजेब के साथ मुगल के मुगलों के साथ दोस्तों गुरु गोविंद सिंह की लड़ाई चल रही थी, तो वहाँ पर उनके पुत्रों को मुगलों के द्वारा जब पकड़ लिया गया था दोस्तों, तो उन्हें मुस्लिम बनने के लिए कहा गया था मुगलों के द्वारा, लेकिन इन्होंने इनकार कर दिया था। इसी कारण से दोनों इसने दोस्तों इन्हें जिंदा ही जिंदा ही क्या हुआ था, इनके दोनों बेटों को जिंदा ही चुनवा दिया गया था दीवार में, जिंदा ही, जैसे आप फोटो में भी देख सकते हैं, जिंदा ही दोस्तों इन्हें चुनवा दिया गया था। ठीक है, तब से दोनों इसे सिखों में दोस्तों इसे ही महान बलिदान के रूप में जाना जाता है। ठीक है, और इसे ही दोस्तों वीर बाल दिवस के रूप में अभी प्रधानमंत्री जी के द्वारा 26 दिसंबर 2021 को घोषणा की गई थी और तब से दोस्तों अब हर साल मनाया जाएगा। ठीक है, और दोस्तों अगर इसमें बात की जाए तो और इसमें कुछ खास है नहीं दोस्तों, जान जैसे ये दोनों दोस्तों मात्र 9 साल के थे और फतेह सिंह दोस्तों लगभग 6 साल के, 5 साल 10 महीने के आसपास थे इनकी आयु। तो दोस्तों काफ़ी कम उम्र में दोस्तों इन्हें जिंदा चुनवा दिया गया। दोस्तों दोनों की बहादुरी को और बलिदान को इतने छोटे उम्र में होते हुए, इसलिए प्रधानमंत्री के द्वारा अभी वीर बाल दिवस के रूप में 2021 में इसकी घोषणा की गई थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भाला फेंक दिवस 7 अगस्त 2022। दोस्तों नीरज चोपड़ा जिन्होंने अभी गोल्ड मेडल जीता था, उनके सम्मान में 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस के रूप में मनाया जाएगा।
और दोस्तों यह घोषणा जो की गई थी भारतीय एथलेटिक्स संघ, athletics federation of India, short में दोस्तों एएफआई भी कहा जाता है। आपसे दोस्तों हर साल यह मनाया जाएगा जेवलिन थ्रो डे इंग्लिश में। दोस्तों तेईस वर्षीय नीरज अभिनव बिंद्रा के बाद भारत के दूसरे व्यक्तिगत ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता हैं। नीरज ने सात अगस्त 2021 को 2020 टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता था। दोस्तों नीरज चोपड़ा दोस्तों टोक्यो के ओलंपिक स्टेडियम में इतिहास रचा जब उन्होंने ओलंपिक में एथलेटिक्स में भारत के पदक के सूखे को समाप्त करने के लिए भाला फेंककर सतासी पॉइंट पाँच एक मीटर की दूरी तय की थी। ठीक है दोस्तों, सात अगस्त को दोस्तों युवाओं को दोस्तों खेल के प्रति आकर्षण बढ़ाने के लिए इस दिवस की घोषणा की गई है। किसके द्वारा? भारत एएफआई के द्वारा। दोस्तों इसके अध्यक्ष के अध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष जान लीजिए इनके, आदिले सुमरीवाला, ऐसे पूरा नाम आदिले जे सुमरीवाला है। स्थापना दोस्तों इन आज़ादी से ठीक पहले 1946 में की गई थी और मुख्यालय दोस्तों इसका नई दिल्ली है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। ओनाके ओबव्वा दिवस 11 नवंबर 2021। दोस्तों जो टीपू सुल्तान के बारे में हम लोग आज हिस्ट्री में पढ़ते हैं, उनके पिता कौन थे? हैदर अली, मैसूर के सुल्तान, पूर्व सुल्तान हैदर अली। दोस्तों हैदर अली जो दोस्तों अठारहवीं शताब्दी में अठारहवीं शताब्दी में जब युद्ध वगैरह चल रहा था तो उसी में दोस्तों ओबव्वा ओबव्वा जो थी दोस्तों, इसने दोस्तों बहुत सारे लोगों को मार गिराया था। जो धान की दोस्तों मूसल होती है, धान की मूसल जिसे ओंके ओंके कहा जाता है या ओनाके कहते हैं दोस्तों, तमिल भाषा है दोस्तों, हम लोग ओंके या ओनाके कहा जाता है, दोनों ध्यान रखेंगे। तो उसी के बाद से उसे ओंके ओबव्वा कहा जाने लगा दोस्तों। ये हैदर अली की सेन, सेना से लड़ने वाली बहादुर महिला सैनिक महिला सैनिक थी। ठीक है, इसकी वहाँ पे स्मृति बना हुआ है दोस्तों, इसके वहाँ सम्मान में गार्डन वगैरह भी। चलिए दोस्तों, कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा, और दोस्तों याद रखिएगा ये किसके द्वारा? कर्नाटक राज्य सरकार, कर्नाटक राज्य सरकार के द्वारा इसकी घोषणा की गई है। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो हम लाइक और शेयर करके हमें सपोर्ट करते रहिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।